हेलो फ्रेंड्स, मैं आर डी यादव आप सभी लोगों का नॉलेज इंस्टीट्यूट में एक बार फिर से वेलकम करता हूं। दोस्तों, आज हम one word substitution के सीरीज़ के एक नए पार्ट का डिस्कशन करेंगे। So let's start. तो पहला one word substitution आपके सामने है, that is a drug taken for its calming और स्लीप इंड्यूसिंग इफेक्ट, यानी ऐसा ड्रग जिससे आपको एक राहत मिले, शांति का एहसास हो और स्लीप इंड्यूसिंग इफेक्ट, और उसको लेने से आपको नींद आए, यानी नींद लाने वाली दवा, that is sedative. तो सीडेटिव मीन्स होता है नींद लाने वाली दवा। तो ये सीडेटिव जो है ये आपका लैटिन वर्ड सीडेटिवस से आया है। लैटिन वर्ड सीडेटिवस, सीडेटिवस, सीडेटिवस का मतलब होता है आपका कामिंग, इसका मतलब होता है कामिंग, यानी शांति पहुंचाना, जो आपको राहत पहुंचाए। तो सीडेटिवस, सीडेटिवस से बना है आपका सीडेटिव, इसका मतलब होता है कामिंग, काम, सॉरी काल्मिंग, जो आपको काम, काम और, अ, काम पहुंचाए, कामिंग एकदम, और शा-, शांति पहुंचाए और आपको हल्की सी नींद आए। जैसे कि आप पैरासीटामोल लेंगे तो उससे क्या होता है, जब आप लेते हैं पैरासीटामोल तो आपको हल्का सा नींद आता है और आपको राहत मिलती है। तो सीडेटिव, ये तो रूट वर्ड मैंने बता दिया इसका, इसको ट्रिक से भी याद कर सकते हैं। सिड, सिड नाम का कोई लड़का है, सिड और एक्टिव को रिलेट कर लीजिए active. Sid is not active, यहाँ पे नॉट जोड़ दीजिए, Sid is now not active. Sid जो है अब एक्टिव नहीं है। सिड ने जो, जो है वह उसको मान लीजिए फीवर था, उसने एक दवा ले ली जिससे उसको नींद आने लगी, अब वो एक्टिव नहीं रहा, उसको नींद आ रही है, तो Sid is not active now. तो इस तरह से आप tricks लर्न कर सकते हैं। Next is an act और speech to make people incite against government, incite against government. तो सत्ता के खिलाफ, सत्ता के खिलाफ लोगों को भड़काने के लिए लिखी या, अ, किए जाने वाला काम, मतलब गवर्नमेंट के खिलाफ लोगों को भड़काने के लिए कोई ऐसा स्पीच देना या कोई ऐसा मान लीजिए कोई आर्टिकल न्यूज़पेपर में छापना जिससे लोग जो है भड़क जाए और सरकार के खिलाफ नारेबाजी करने लगे अपने डिमांड को पूरा करने के लिए, that is sedition.
That is called sedition. तो सेडिशन ये लैटिन वर्ड सेड, दो वर्ड से मिलकर बना है। ये लैटिन वर्ड है आपका सेड। सेड का मतलब होता है अपार्ट, अपार्ट मतलब दूर या उससे अलग, अलग करना। और दूसरा है आपका सफिक्स लगा है ईटीओ, ईटीओ, ईटीओ का मतलब होता है गोइंग, गोइंग। तो उनको मिला दे क्या होगा, अपार्ट गोइंग मतलब दूर जाना। इसका मतलब होगा, होगा कि दूर जाना, यानी सरकार के नीतियों से, नीतियों के खिलाफ होना या सरकार की नीतियों से दूर जाना। कोई सत्ता है तो उसकी नीतियों से आप दूर जा रहे हैं, that is sedition. और इसको ऐसे भी लर्न कर सकते हैं ट्रिक से, सेड एडिशन, सेडिशन को आप ऐसे बनाइए, सैड, सैड प्लस एडिशन। इसको ऐसे समझिए कि न्यूज़पेपर में एक आर्टिकल छपा है जो कि सैड, सैड करने वाला एडिशन है, सैड करने वाला एडिशन छपा है। सैड करने वाला क्यों है? क्योंकि ये इस एडिशन को पढ़कर लोग जो है भड़क जाते हैं, लोग भड़क गए, सरकार के खिलाफ भड़क गए, तो ये सैड एडिशन है। Next, one who tells what will happen in future, यानी भविष्य में, भविष्य बताने वाला, that is seer. Seer, seer का मतलब होता है भविष्य बताने वाला। तो इसको कैसे करेंगे ट्रिक से, इसको इसमें आपको मिल रहा होगा सी, सी वर्ड, सी मतलब होता है देखना, आर को ओ you are are से रिलेट कर लीजिए, C plus R, seer, see मतलब देखना, आर मीन्स हमारा, यानी जो हमारा भविष्य को देखता हो, ऐसा पर्सन जो हमारे भविष्य को देखता हो, सी आर, सी आर। जैसे ये सीयर है तो इसको पर इसको ऐसे ब्रेक कर लीजिए, सी प्लस आर, यानी भविष्य बताने वाला पर्सन, ऐसा पर्सन जो हमारा भविष्य बताता हो। Next is an an instrument for detecting earthquakes और अर्थ ट्रिमर, यानी ऐसा इंस्ट्रूमेंट जो अर्थक्वेक को मेज़र करता हो या अर्थ में जब, अर्थ में जब वाइब्रेशन होने लगता हो तो उसको मेज़र करता हो, यानी कि भूकंप या धरती के कंपन को मापने वाला यंत्र, that is seismograph. तो सिस्मोग्राफ से हम क्या करते हैं, भूकंप जब आता है, अर्थक्वेक आता है, उसको मेजर किया जाता है सिस्मोग्राफ से। तो ये आपका ग्रीक वर्ड सिस्मोस दो वर्ड से बना है आपका, एक है सिस्मोस, सिस्मोस, सिस्मोस का मतलब होता है अर्थक्वेक, इसका मतलब होता है अर्थक्वेक, सिस्मोस का मतलब। और दूसरा वर्ड ये जो सफिक्स लगा है आपका, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ग्राफ। ग्राफ का मतलब होता है राइटिंग, ग्राफ का मतलब होता है लिखना, इसका मतलब होता है राइटिंग। कहीं भी आपको ग्राफ वर्ड मिल जाए इंग्लिश में तो इसका रूट वर्ड होता है राइटिंग। यहाँ प्लेस नहीं है, यहाँ लिख देता हूँ राइटिंग। तो इसका मतलब होता है राइट, ग्राफ मतलब होता है राइटिंग, और सिस्मोस मतलब होता है अर्थक्वेक, यानी अर्थक्वेक के बारे में लिखना। ऐसी मतलब ऐसी ऐसा इंस्ट्रूमेंट जो अर्थक्वेक, अर्थक्वेक को आ, किसी पेपर में उतार दे। सिस्मोग्राफ क्या होता है, ऐसे स्केल होती है, ऐसे ऊपर नीचे ऊपर नीचे जाता है, तो जितना ज़्यादा कर्व होगा उतना जो है इंटेंसिटी उसकी ज़्यादा होगी अर्थक्वेक की। अगर लाइन सीधी जा रही है मतलब अर्थक्वेक नहीं है। तो इस तरह से काम करता है। उसमें एक पेन लगा होता है जो ग्राफ को ड्रॉ करता रहता है पेपर में। तो अगर स्ट्रेट जा रही है ग्राफ उसका मतलब है कि अर्थक्वेक नहीं है। और अगर मान लीजिए कर्व हो रहा है ऐसे अप डाउन अप डाउन, तो मतलब अर्थक्वेक है। तो जितना ज़्यादा कर्व होगा उतना ही ज़्यादा अर्थक्वेक की इंटेंसिटी इंटेंसिटी होगी। Next, a person in his seventies, यानी सत्तर साल का व्यक्ति, that is सेप्टुआजेनेरियन, सेप्टुआजेनेरियन। तो इसे लर्न करना बहुत आसान है। देखिए सेप्टुआजिंटा, पहले इसका रूट देख लेते हैं। ये लैटिन वर्ड सेप्टुआ जिंटा से आया है, सेप्टू एजेंटा, सॉरी सेप्टू एजेंटी एजेंटा होगा, हाँ सेप्टू एजेंटा से आया है। ये आपका ग्रीक वर्ड है, सॉरी ग्रीक नहीं लैटिन वर्ड है, लैटिन वर्ड सेप्टुआ एजेंटा, जिसका मतलब होता है सेवेंटी, इसका मतलब होता है सेवेंटी। तो सेप्टू एजेंट एजेंटा का मतलब होता है सेवेंटी। और इसको आप ऐसे भी लर्न कर सकते हैं जैसे कि आपने पढ़ा होगा केमिस्ट्री में, जैसे कि mono di tri pent hex sept, या मैथ्स में भी आपने पढ़ा होगा सेप्टागन पेंटागन हेक्सागन। तो सेप्ट का मतलब क्या होता है, सेप्ट का मतलब होता है सेवन, सेप्ट का मतलब सेवन होता है, तो इसमें जीरो लगा दीजिए, सेप्ट का मतलब, सेप्ट का मतलब सेवन होता है और सेवन में जीरो लगा दीजिए तो क्या हो गया सेवेंटी। तो सेप्ट से मिलकर बना है, तो, तो सेप्ट से आप इसको पकड़ सकते हैं। सेप्ट का मतलब होता है सेवन, उसमें जीरो लगा दिए तो सेवेंटी हो जाएगा, तो सेप्टुआ जेनेरियन। और ये इस, इसमें जो प्रीफिक्स लगा, सॉरी सफिक्स लगा है, सफिक्स मतलब जो लास्ट में जो वर्ड होता है उसे सफिक्स बोलते हैं, जो पहले लगता है उसे प्रीफिक्स बोलते हैं। तो इसमें आपको एन लगा है, एन।
तो सफिक्स एन लगा। एन का मतलब होता है पर्सन। तो किसी में अगर, अ, किसी वर्ड में अगर, अ, सफिक्स एन लगा है तो उसका मतलब होता है पर्सन। जैसे इसमें लिखा है सेप्टुआजेनेरियन, तो सेप्टुआजिने जेनी, इसको इरेज कर देता हूँ, तो सेप्टुआ जिन और लास्ट में ऐसे अलग कर लीजिए इसको, सेप्टुआ जेनेरी, सेप्टुआजेनेरी और प्लस एन, इसका मतलब होता है सत्तर साल का व्यक्ति। एन का मतलब होता है अ पर्सन। और नेक्स्ट भी लगभग सेम है, a man in his sixties, यानी साठ साल का व्यक्ति, that is सेक्साजिनेरियन। तो सेक्साजेनेरियन इसको पहले देखते हैं इसका रूट वर्ड। तो सेक्साजेनेरियन ये है सेक्साजिंटा से आया है, ये सेक्साजिंटा, ये भी आपका लैटिन वर्ड ही है, सेक्साजिंटा, सेक्साजिंटा इसका मतलब होता है सिक्सटी, सेक्साजिंटा का मतलब होता है सिक्सटी, और इसमें आपका सफिक्स एन लगा है, एन का मतलब होता है पर्सन, तो सेक्सा जेनेरियन का मतलब होगा sixty, the person of sixty year age, a man in his sixties. और इसको आप ऐसे लर्न कर सकते हैं, सेक्स, अ, सेक्सा को हेक्सा, इस हेक्सा से रिलेट कर लीजिए, हेक्स, हेक्सा, हेक्सा का मतलब क्या होता है सिक्स, हेक्सा का मतलब होता है सिक्स। तो ये सेक्सा लिखा है तो सेक्सा को आप हेक्सा बना लीजिए, जिसका मतलब होता है सिक्स, और इसमें जीरो ऐड कर लीजिए सिक्सटी। नेक्स्ट है आपका अ सिंपल हट, यानी कि एक छोटी झोपड़ी, that is shack, that is shack. तो इसे कैसे रन करेंगे, ये आपका जो है इसका रूट वर्ड आपका है जाकाली, इसका रूट वर्ड है जाकाली, जिसका मतलब होता है, इसका मतलब होता है वुडन हट, इसका मतलब होता है वुडन हट, जाकाली। तो रूट वर्ड जाकाली है, जो कि मैक्सिकन वर्ड है, मैक्सिकन वर्ड जाकाली से आया, जिसका मतलब होता है वुडन हट।
इससे ट्रिक से भी लर्न करना बहुत ही आसान है। तो शेक को, शैक को आप शेक सेलेक्ट कर लीजिए, shake, S H A K E, shake. Shake का मतलब क्या होता है? हिलना। तो जो छोटी झोपड़ी होती है, अगर थोड़ी सी भी हवा चली, तेज आंधी आई तो हिलने लगती है, शेक होने लगती है ना, क्योंकि वो परमानेंट, वो टेम्परेरी घर होता है, सीमेंट से या कंक्रीट से तो बना नहीं है। तो थोड़ी सी भी अगर हवा आएगी तो वो हट जो है वो शेक करने लगेगी, हिलने लगेगी। तो शैक को आप शेक से रिलेट कर लीजिए, इससे आपको हमेशा याद रहेगा। Next, a case in which sword is kept, यानी तलवार को रखने का मयान, that is sheath. Sheath, sheath का मतलब होता है तलवार को रखने का मयान। तो इसे कैसे रन करेंगे? तो शीथ को आप शीट से रिलेट कर लीजिए, शीट, शीट, शीट का मतलब होता है जैसे कि लोहे की शीट, लोहे की जो शीट होती है, टिन की, टिन की शीट होती है ना, टी-, टिन शेड होता है जो, अ, हम लोग छत, अ, छप्पर बनाते हैं जिसका शीट, तो, तो लोहे की शीट से म्यान बनाया गया है। तो जो ऐसे या-, याद कर, ऐसे याद रखिए, जो शीट होता है, सॉरी, जो शीत होता है, शीत यानी कि मयान, तो मयान को किससे बनाया जाता है? लोहे की शीट से। लोहे की शीट को काट कर शीत बनाया जाता है। इस तरह से आप लर्न कर सकते हैं easily. Next is to shake slight, slightly and uncontrollably as a result of being cold, frightened और एक्साइटेड, मतलब डर या ठंड से कांपना, डर या ठंड से कांपना, that is shiver. Shiver को कैसे लर्न करेंगे? इसको आप सीवर सेलेक्ट कर लीजिए, सीवर। सीवर क्या होता है? जो सीवेज होता है, सीवर, जिसमें गंदा पानी बहता है, सीवर, जानते हैं ना सीवर। तो मान लीजिए कि, अ, ठंड का मौसम है, विंटर सीजन है, और कोई पर्सन जो है सीवर में गिर गया, अंधेरा था, रात में जा रहा था और वो देखा नहीं, वो गिर गया सीवर में। तो कोई पर्सन अगर सीवर में गिर जाएगा तो क्या होगा? वो डर की वजह से और ठंड की वजह से कांपने लगेगा। तो सीवर में जब गिर जाता कोई पर्सन तो ठंड के वजह से या डर के वजह से वो कांपने लगता है। तो सीवर को सीवर सेलेक्ट करके लर्न कर सकते हैं। नेक्स्ट, मेकिंग और कैरेक्टराइज्ड बाय अ हिसिंग साउंड, यानी ऊष्म व्यंजन, that is sibilant, sibilant. तो ये आपका जो है लैटिन वर्ड सिबिलर से आया है।
सिबिलेर, सिबिलेर का मतलब होता है टू हिश, टू हिश, हिस का साउंड करना, टू हिश या बिसल। स्पेस नहीं यहाँ पे, समझ जाइएगा। Whistle, W H I S T L, whistle. तो सिबिलेर का मतलब होता है हिस साउंड करना या सीटी बजाना। तो सिबिलेंट का मतलब होता है ऊष्ण व्यंजन। ऊष्ण व्यंजन क्या होता है? सा, ख, स, ह, ये जितने भी अल्फ़ाबेट होते हैं हिंदी वर्णमाला में, सा, ती, तीनों सा और हा, ये चार जो लेटर होते हैं हिंदी अल्फ़ाबेट में या हिंदी वर्णमाला में, उसे बोलते हैं ऊष्ण व्यंजन। तो इसको आप जब बोलेंगे तो आपके मुँह से जो है हिस की साउंड आएगी, जैसे शा, हा। तो सिबिलेंट का मतलब होता है ऊष्ण व्यंजन। नेक्स्ट है, नेक्स्ट है आपका
हाँ सप्लाई वाला है।
To surround an area of enemy, यानी शत्रु की घेराबंदी करना, that is siege. Siege, siege मतलब क्या होता है? किसी को घेर लेना। तो सीज वर्ड ये सेडर से आया, जिसका मतलब होता है टू सिट। ये आपका लैटिन वर्ड सेडर, सेडर से आया, जिसका मतलब होता है बैठ जाना, टू सिट, घेरा लगा के बैठ जाना। मतलब सेना जो है वो महल के चारों तरफ घेरा लगाकर बैठ गई है। सेडर मतलब होता है टू सिट। और सीज तो आप जानते ही होंगे, सीज करना। सीज मतलब क्या होता है? किसी चीज़ को एकदम जब्त कर लेना, उसको एकदम ब्लॉक कर देना, चारों तरफ से सीज, घेर लेना, सीज का मतलब होता है। नेक्स्ट है एन एसेंशियल कंडीशन, एक ज़रूरी चीज़ या स्थिति, that is sine qua non, that is sine qua non. तो ये लैटिन वर्ड सीन से आया है। सीन का मतलब होता है विदाउट और क्वा मतलब होता है not. Latin word दो वर्ड मिलकर बना है, सिन ऐसा यानी सॉरी साइन है, सिन नहीं साइन। साइन का मतलब होता है विदाउट और दूसरा है क्वा, क्वा का मतलब होता है नॉट। तो दोनों ही निगेटिव वर्ड है। तो एक जरूरी चीज़ या स्थिति, विदाउट विदाउट मतलब जिसके बिना काम नहीं चल सकता है, without, without that, that work is will be not completed, मतलब इसके बिना काम चलेगा ही नहीं। तो सिन का मतलब होता है विदाउट, मतलब उसके बिना काम आपका नहीं चलेगा। दो निगेटिव वर्ड है, विदाउट मतलब उस, इसके बिना, और नॉट का मतलब नहीं, मतलब उस चीज़ के बिना आपका काम नहीं चलेगा। जैसे कि मान लीजिए कि आप फ़ोन, आपके पास फ़ोन है, अगर आपको यूट्यूब पे वीडियो देखना है तो आपको नेट पैक भरवाना पड़ेगा। अगर नेट पैक नहीं रहेगा आपके सिम में तो विदाउट नेट पैक के आप you can not watch the video. तो दोनों वर्ड आ गया ना, विदाउट और नॉट, मतलब किसी चीज़ के बिना, इसके बिना आप कोई काम नहीं कर सकते। नेक्स्ट है आपका an office with high salary but no work, यानी एक ऐसा पद जिसमें, एक ऐसा पद जिसमें वेतन एवं सुविधाएँ बहुत अधिक हो परंतु काम या जिम्मेदारी बिल्कुल भी ना हो। जैसे मान लीजिए कोई गवर्नमेंट की जॉब है या कोई टीचर की जॉब है, प्राइमरी टीचर की, जिसमें ज़्यादा काम नहीं करना पड़ता है, that is, तो इस टाइप का वर्क अगर है, इस टाइप की जॉब है, बेसिकली गवर्नमेंट जॉब में ऐसा होता है, तो that is सिनेक्योर। ऐसे सब डिपार्टमेंट में नहीं होता है, कुछ डिपार्टमेंट ऐसे हैं जहाँ काम भी ज़्यादा होता है, कहीं कहीं होता है कि काम कम होता है, तो ऐसे जॉब को बोलेंगे सिनेक्योर। गवर्नमेंट या प्राइवेट दोनों हो सकता है, ऐसा सेक्टर जिसमें काम कम हो, तो सिनेक्योर। तो दो वर्ड से मिलकर बना है आपका लैटिन वर्ड सीन, साइन है, ये आपका दो वर्ड से मिलकर बना है, लैटिन वर्ड साइन, जिसका मतलब होता है क्योर। ऐसे एक मिनट, इसको प्लस कर लिखता हूँ, ऐसे लिखिए S I N E sine plus C U R A cura, sine cura. तो साइन का मतलब होता है विदाउट केयर, इस पूरे वर्ड की मीनिंग यही होती है, इसका मतलब होता है विदाउट केयर, ये लैटिन वर्ड है जिसका मतलब होता है विदाउट केयर, बिना केयर की नौकरी, बिना किसी कर्तव्य वाली नौकरी, मतलब जिसमें आपको ज़्यादा कोई केयर ना करना पड़े। नेक्स्ट है giving impression of something harmful to happen, यानी किसी बुरी घटना का संकेत, that is sinister.
सिनिस्टर ये लैटिन वर्ड है, एक लैटिन वर्ड जिसका मतलब होता है ऑन the left side, इसका मतलब होता है ऑन द लेफ्ट साइड। तो ये वर्ड कैसे आया सिनिस्टर? तो इसका, इसके पीछे एक रीज़न ये है कि जो आम इंसान होते हैं, मतलब जो अच्छे लोग होते हैं, वो राइट हैंड से काम करते हैं। तो अगर कोई पर्सन लेफ्ट हैंड से काम कर रहा है, सिनिस्टर का मतलब होता है ऑन द लेफ्ट साइड, तो उसका मतलब है कि वो जो है वो दूसरों से डिफरेंट काम कर रहा है, यानी वो, वो बुरा काम कर रहा है, किसी बुरी घटना का संकेत। तो लेफ्ट हैंड से काम करना मतलब वो बुरा काम कर रहा है, वो सही काम नहीं कर रहा, क्योंकि सारे लोग राइट हैंड से लिख रहे हैं, काम कर रहे हैं, और वो लेफ्ट हैंड से कर रहा है। तो यहीं से आया है, इसी आइडिया पर आया है, इस आइडिया से ये वर्ड लिया गया है सिनिस्टर। इसका मतलब होता है किसी बुरी घटना का संकेत, giving impression of something harmful to happen. और इसको आप ट्रिक से लर्न कर सकते हैं, दो वर्ड से, दो वर्ड में इसको ब्रेक कर लीजिए, सिन प्लस सिस्टर, इसको सिन प्लस सिस्टर में ब्रेक कर लीजिए। सिन का मतलब होता है पाप, सिस्टर मतलब बहन। मान लीजिए कि आपकी सिस्टर ने कोई पाप कर लिया, कोई पाप कर दिया, मान छोटी सिस्टर है, कोई पाप कर दिया, ठीक है, तो पाप कर दिया तो क्या होगा, तो किसी बुरी घटना का संकेत। जब उसने पाप कर दिया तो उसके साथ कुछ ना कुछ बुरा होगा, भगवान उसे सजा देंगे, गॉडेस सजा देंगे कि तुमने ये पाप किया है। तो giving impression of something harmful to happen, इस तरह से आप फनी वे में लर्न कर सकते हैं। Next, a woman who is considered to be alluring और fascinating but also dangerous in some way. Alluring, alluring मतलब होता है मनोहर, मतलब ऐसा, ऐसी वुमेन जो देखने में बहुत ही, अ, ब्यूटीफुल हो, मनोहर हो, लेकिन जो है डेंजरस भी हो, आकर्षक परंतु खतरनाक। आकर्षक इतनी स्त्री देखने में सुंदर आकर्षक है, अट्रैक्टिव है, लेकिन वो बहुत ही खतरनाक है, दैट इज सायरन। तो सायरन को आप जो हॉर्न वाला सायरन है उससे रिलेट कर लीजिए, सायरन। तो ऐसी स्त्री अगर कहीं पर आएगी तो सायरन बजने लगेगा ना, सब लोग हट जाएँगे कि देखो वो, ये वो स्त्री आ रही बहुत खतरनाक है, सुंदर है लेकिन खतरनाक है। मान लीजिए कोई राजकुमारी है, तो राजकुमारी लोग क्या कैसी होती है, सुंदर भी होती है और ख़तरनाक भी होती हैं। तो अगर राजकुमारी किसी रास्ते से जा जाएँगी तो क्या होगा, सायरन बजाए बजेगा, उसके जितने भी, आ, उसके जो सेना होंगे आगे चलने वाले या नौकर होंगे वो सायरन बजाएँगे कि सावधान महारानी आ रही है, राजकुमारी आ रही है, आप लोग हट जाइए। तो सायरन का मतलब होता है, अ, हॉर्न बजाना, लोगों को वार्निंग देना। तो सायरन से मिलकर, तो इसी तरह से सायरन से अब इस, इस वाले सायरन को लर्न कर सकते हैं।
Next, a short comic comical writing, एक संक्षिप्त मजाकिया लेख, that is that is skit. A short comical writing, इसे क्या बोलते हैं? स्किट। स्किट, तो स्किट को आप स्किड सेलेक्ट कर लीजिए। स्किड, स्किड का मतलब होता है फिसलना, स्केटिंग करना। अगर मान लीजिए कि कोई आदमी चल रहा है, चलते चलते वो फिसल गया, स्किड कर गया, उसके पैर के नीचे मान लीजिए केला का छिलका आ गया, अगर वो फिसल जाएगा तो वहाँ पे आसपास बैठे लोग क्या करेंगे, उसका मजाक उड़ाएँगे। तो स्किड करने पर लोग मजाक उड़ाते हैं। अगर कोई स्किड कर जाए तो लोग उसका मजाक उड़ाएँगे, यानी ए शॉर्ट कॉमिक राइटिंग, और उसके बारे में कुछ ना कुछ लिख देंगे कि देखो वो फिसल के गिर गया। तो एक संक्षिप्त मजाकिया लेख, तो उसके बारे में कुछ ना कुछ लोग लिख देंगे मजाकिया तौर पे। नेक्स्ट, इनअटेंटिव पर्सन। इनअटेंटिव मतलब जो अटेंड ना हो, मतलब जो अलर्ट ना हो, ध्यान नहीं देने वाला व्यक्ति, ऐसा व्यक्ति जो अटेंशन के पोजीशन में नहीं रहता है, that is sleepy head. इसे तुलना करना बहुत ही आसान है। स्लीपी हेड, स्लीपी मतलब ऐसा पर्सन जिसके सिर पे हमेशा नींद सवार हो। स्लीपी मतलब नींद, जो जिसको नींद आता हो हमेशा। हेड मतलब सर, मतलब जिसके सर में नींद सवार रहता है। तो ऐसा पर्सन कैसा होगा? ऐसा पर्सन जो है बहुत ही आलसी होगा और बिल्कुल भी केयरलेस होगा, इनअटेंटिव होगा। That which can not be captured, यानी जिसे पकड़ा ना जा सके, या अविश्वासी, दो मीनिंग है इसका, जिसे पकड़ा ना जा सके, दूसरा है अविश्वासी। That is slippery, इसका मतलब होता है स्लिपरी। स्लिपरी मतलब क्या होता है? फिसलन, फिसलन भरा। अगर मान लीजिए कोई चोर है, उसके उसने अपने बॉडी में ऑयल लगा लिया, ग्रीस लगा लिया, तो पुलिस उसे पकड़ेगी तो क्या होगा? फिसल जाएगा उसके हाथ से ना। स्लिपरी है, स्लिपरी मतलब होता है फिसलन भरा, जिसे पकड़ा ना जा सके, पकड़ने पर वो स्लिप करके भाग जाता है। Next, the dead skin of a snake, यानी केंचुल, that is slog. Slog, तो स्लॉग मतलब होता है केंचुल, ये आपका ओल्ड इंग्लिश वर्ड स्लॉ से आया है। एक मिनट, स्लो, स्लो का मतलब होता है सॉफ्ट मडी ग्राउंड, इसका मतलब होता है सॉफ्ट मडी ग्राउंड। तो सॉफ्ट सेलेक्ट कर लीजिए, इसका मतलब होता है सॉफ्ट। स्लो मतलब होता है सॉफ्ट, दो मीनिंग है, सॉफ्ट भी होता है और मडी ग्राउंड भी होता है। तो केचुल जो होता है कैसा होता है, सॉफ्ट होता है। स्नेक का जो केचुल स्किन जो होती है वो बहुत सॉफ्ट होती है। या इसको ऐसे लर्न कर लीजिए स्लॉथ से, स्लॉथ। स्लॉथ क्या होता है, it is a slowest mammal in the world, सबसे धीरे चलने वाला मैमल एक जानवर है जो अमेजन रेन, रेन फॉरेस्ट में पाया जाता है। तो स्लॉथ जो है बहुत ही धीरे धीरे चलता है। तो इसी तरह से जो केचुल जो स्नेक निकालते हैं बहुत ही धीरे धीरे निकालते हैं स्लॉथ की स्पीड से। जिस स्पीड से स्लॉथ चलता है धीरे धीरे धीरे, उसी स्पीड से स्नेक जो है अपनी केचुल को उतारता है। Next and last, a person excessively proud of his status और वेल्थ, यानी बहुत ज़्यादा, एक्सेसिवली मतलब बहुत ज़्यादा प्राउड करना अपने स्टेटस और वेल्थ को लेकर, धन या पद के कारण बहुत ही घमंड दिखाना, that is snob. Snob. तो इसे ट्रिक से कैसे लर्न करेंगे, स्नोब को, स्नोब को आप रिलेट कर लीजिए रोब, स्नोब इस प्लस रोब, रॉब, रॉब जताना। रॉब मतलब क्या होता है, जैसे धौस जमाना, अपनी रॉब जमाना। तो इस नोब, इस रॉब, तो इस रॉब के कारण कोई पर्सन है उसका बहुत रॉब है, बहुत ही दबदबा उस एरिया में, तो अपने इस रॉब के कारण जो है वो क्या करता है, स्नॉब है, वो स्नॉब बन गया है, मतलब बहुत ही घमंडी हो गया है क्योंकि इसका बहुत रॉब है इस एरिया में। ओके फ्रेंड्स, आज का one word substitution यहीं तक रहा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट के साथ, तब तक आप लोग बने रहिए, अपनी स्टडी को कंटिन्यू रखिए। Okay, thank you for watching, good bye.